Welcome friend, आज का टॉपिक है भारत के उपराष्ट्रपति की सूची। 1952 से लेकर अब तक भारत के 14 उपराष्ट्रपति बन चुके हैं। तो आइए देखते हैं कौन सा उपराष्ट्रपति कितने साल तक कार्यरत रहे। पहला नाम आता है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। उनका कार्यकाल था 13 मई 1952 से 14 मई 1957 तक। सेकंड डॉक्टर जाकिर हुसैन, उनका कार्यकाल था 13 मई 1962 से 12 मई 1967 तक। वराहगिरी वेंकटगिरी तीसरे उपराष्ट्रपति बने, उनका कार्यकाल था 13 मई 1967 से 3 मई 1969 तक। गोपाल स्वरूप पाठक चौथे उपराष्ट्रपति बने, उनका कार्यकाल था 31 अगस्त 1969 से 30 अगस्त 1974 तक। पांचवा उपराष्ट्रपति बने बी डी जत्ती, उनका कार्यकाल था 31 अगस्त 1974 से 30 अगस्त 1979 तक। छठा उपराष्ट्रपति थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह, उनका कार्यकाल था 31 अगस्त 1979 से 30 अगस्त 1984 तक। सातवां उपराष्ट्रपति थे आर वेंकटरमन, उनका कार्यकाल था 31 अगस्त 1984 से 27 जुलाई 1987 तक। आठवां उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, उनका कार्यकाल था 3 सितंबर 1987 से 24 जुलाई 1992 तक। नाइन्थ उपराष्ट्रपति थे भारत के के आर नारायणन, उनका कार्यकाल था 21 अगस्त 1992 से 24 जुलाई 1997। दसवां उपराष्ट्रपति थे कृष्णकांत।
उनका कार्यकाल था 21 अगस्त 1997 से 27 जुलाई 2002 तक। ग्यारहवां उपराष्ट्रपति थे भारत के भैरव सिंह शेखावत। उनका कार्यकाल था 19 अगस्त 2002 से 21 जुलाई 2007 तक। बारहवां उपराष्ट्रपति थे मोहम्मद हामिद अंसारी। उनका कार्यकाल था 11 अगस्त 2007 से 19 जुलाई 2017 तक। तेरहवां उपराष्ट्रपति थे भारत के वेंकैया नायडू। उनका कार्यकाल था 11 अगस्त 2017 से 10 अगस्त 2022 तक। चौदहवां उपराष्ट्रपति हैं भारत के Jagdeep dhankhar. उनका कार्यकाल है 11 अगस्त 2022 से अब तक। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको शेयर करें, लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.